हेलो एवरिवन वेल्कम बैक तो मैं चैनल इन दिस वीडियो वीडिस्कुसिंग अबाउट इलिफेंट इन रूम डाट इस हमें जेई के लिए बुक्स कौन सी प्रेफर करनी चाहिए बहुत सारे लोगों ने मेरे को मेरे लास्ट वीडियो के पाद यह कुछन पूछा मेरे ट पर आर्टिकल्स पड़े बहुत कुछ किया बट मैं उस चीज़ पर डिसाइड नहीं कर पा रहा थे कि at the end of the day मैं कौन सी बुक करूँ क्या कि हर बंदे की अपनी अपनी अलग स्ट्रेटेजी अपनी अपनी अलग बुक प्रफरेंस होती है बट हर एक के पीछे जिस एक कारण तो जिससे मैं डिसपॉइंट था वो था कि मेरे को यह शॉरिटी नहीं थी कि क्या उस बुक्स को करके उस बंदने खुद ने उसको कभी इस्तेमाल किया है अगर मैं बोल र बुक्स को एक और मैं आपको बताऊंगा जिस ऑडर में मैं लुस्स बुक को कंप्लीट करें उस बुक का क्या एहमियत है हमारी जाइए प्रिपरेशन प्या क्या वो रोल प्ले करती है उन सब के बारे में आपको थोड़ा बाध बताऊंगा आपको पूरा आईडिया लग ह कि कौन सी बुक को कब करना है कैसे करना है क्यों करना है सब सारे आपके जो भी सारे डाउट है मैं कोशिश करूँगा कि इस वीडियो में जहां तक हो सके complete हो जाए जिस order में मैं आपको बुक्स बता रहा हूं वह order भी important इसलिए है कि उससे आपको एक idea लग सकता है कि कौन सी ब initialization का लगा आप पहली बार theory पढ़ रहे होंगे तो उस बुक की language थोड़ी simple होनी चाहिए उस बुक में number of questions थोड़े कम होने चाहिए ताकि आप उस particular time पे theory पढ़ने में और theory में क्या लिखा है उसको समयने में focus कर सको यह जो हमारा particular video है यह basically physics के उपर है chemistry और maths के videos इस वीडियो के बाद में आएंगे so please mention in the comment section कि आपको पहले किसका चाहिए chemistry का की maths का so first of all let's start with the physics section तो सबसे पहले book जो आपके theory initialization में help करेगी वो होगी NCRT बहुत छोटी book है बहुत ही concise book है मेरे पास भी यह physics की book पढ़ी है यह मेरे पास अभी class 12 की 11th की part 1, part 2, 12 की part 1, part को दोनों मेरे पास पढ़ी मैंने इनको follow किया था इन पर आपको जादा time waste नहीं करना in the sense कि यह बहुत ही easy, बहुत ही simple read book है इसको आप शुरू से लेगे खतम आप बहुत जल्दी कर सकते हैं इसको खतम करने के बाद ही किसी reference book के ओपर jump करें ताकि आपको बाद में difficulty ना हो reference book की language को understand करने में so the most important would be the chemistry now इसके बाद जो next book आती जो theory के नाम पर बहुत ही जादा popular है वो है HC Verma, HC Verma के part 1 और part 2 है जो एक 11th section को cover करता है और 12th section को so basically मेरे पास वो दोनों की दोनों books पढ़ी है एक concept of physics करके आती है HC Verma की book ये अपनी theory के लिए बहुत ही जादा famous है हर आपको जो भी videos या जो भी आपको teacher कोई भी मिलेगा आपको HC Verma पढ़ने को जरूर ही जरूर कहेंगे क्यों क्योंकि ये हमारे fellow IIT professor ने लिखी थी और इस book की जो theory है वो बहुत जादा concise है जादा number of problems भी tricky side पर जादा है और इतने hard भी नहीं है बस आपकी theory को test करते है so this book is also very good for grasping the theoretical part in the initial times अब एक बार आप HC Verma और NCRT को खतम कर दो उसके बाद आप next book पर jump करोगे वो आपको theory development में help करनी चाहिए that is उनकी जो theory है वो थोड़ी और exaggerated way में और जादा आपको understand करा है वैसी होनी चाहिए और साथी साथ उस books के अंदर number of problems बहुत जादा होने चाहिए तो अपनी इस need को fulfill करने के लिए मैंने दो अलग-अलग publications को follow किया था like सबसे पहले तो मैंने follow की ती अर्यन publication की DC Pundeser की books जो पूरे 4-5 books की series में आती है let me show them to you तो यह पूरी है पूरी की पूरी तीन book है और भी दो books है जो मेरे को मिली नहीं मैंने इदर दर कहीं रख दी तो यह सारी की सारी books है आपके पूरे physics portion को entirely 11 तर 12 के पांच books के अंदर cover करती है और बहुती छोटी बहुती एक एक बुक बहुत छोटी है अपने unit को बहुत ही अच्छी तरगे से explain करती है number of questions भी बहुत अच्छे है इनके अंदर तो यह आपको अपनी preparation के लिए sound balance बना के दे सकती है इन book को follow करने के बाद I thought की मतलब मेरी preparation लगबल लगबल तो हो गई थी अच्छी खासी but still there were few questions जो मेरे को लग रहे थे कि मेरे से solve नहीं हो रहे थे या थोड़ा उनके लिए और tricky questions करने के जरुरूत थी तो उस need को follow करने के लिए एक बार जब मैंने completely अपनी अर्यन publication के बुक को complete किया उसके बाद से the next book which I jumped on to for the same need अब उस बुक की सीरीज भी यह भी पूरे चैब की सीरीज के अंदर आती है हमारी और बहुत ही सारे बुक से तो मैं पूरी आपको उठा के दिखाऊंगा नहीं यह four of them है और वैसी दो बुक और यहां में पास रखी हुई है तो यह जो बुक है यह और थोड़ी बड़ी दिख सकती आपको यह थोड़ी आपको कॉसली साइड में भी जा सकती है इस बुक की जो एक नेगेटिव जो मझा पॉइंट है वो मैं यही काऊंगा कि इसके इंदर प्रिंटिंग मिस्टेक्स थोड़ी जादा है अभी तो नए ने एडिशन के साथ हर साल उसकी मिस्टेक कम होती जा रही है बट स्टिल मेरे को मेरे टाइम में कुछ को जगाओ पर ऐसा दिखा था कि गलत आंसर लिख रख्या हो या प्रिंटिंग मिस्टेक हो करने होते है या फिर आउट ओफ दी बॉक्स को चाहिए रहता है तो उस चीज़ के लिए आपकी एक बुक जो आपकी नीट को सेटिस्फाइब कर सकती है वो है नन अनदर अनदर दैन दे इरड़ोफ बुक दबुक इस प्रॉब्लम्स इंडर फिजिक्स बाइए इड़ोफ से कोस्टन हमारे स्विलबस के अंदर है यह आपकी लास्स मुमेंट के लिए आप रखो तो ही बैटर लाइक आपने एक बार सारी बुक को खतम कर लिया है दैन उल्ली गो फो फो एक बार आपने एड़ोफ कर ली तो एक बार के लिए आपकी मदलब प्रेपरेशन खतम हो ज करती है वह होती है हमारी जोंको रिविजन करवा दें तो उस चीज के लिए मैंने बुक्स फॉलो की थी लाइक प्रीवेस बनायते मैंने और कुछ मॉक टेस्ट वाली बुक ली थी और एक थी जो इन जेनरल हर चैप्टर के उपर से थोड़ी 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 मैंने वैस इस चीज के लिए इस चीज के लिए यूज की थी तो उसमें से सबसे पहली जो है वो तो है प्रीवेस को अरिहंद तो वह मैं आपको दिखा जाता हूं तो उसमें तो यह वाली बुक है यह लास्ट 36 सेर्स की का कि पुराना वर्जन है मैंने बागी के डाउनलोड करके करना यह श्चैप्टर करता है पिर उस चैप्टर के प्रीवेस को समर्म बना लेते हैं तो वो भी एक तरीका है करने का बट मेरे कहसे household चैरी सारी को वर्ट में किये थे इस बुक के मदद से तो इस तरीके से करना चाहोगे बट इस इस वाट आई डिट उस प्रिवेस एर कोश्टिंड बॉक के अलावा मैंने अपने प्रैक्टिस के लिए एक जो बॉक की थी वो थी अपनी CP पॉब्लिकेशन ही मैंने ओनलाइन देख और रोग की थी इसके रिवीज बड़ अच्छे आगे पर तो इस वो थी जैए एडवांस यूइट वाइस प्रैक्टिस्ट एस फिजिक्स भाई सीपी पॉब्लिकेशन्स लाइक इट है अपको दस बारा दस बारा एक कोश्टिंस मिलेंगे तो यह भी आपके लास्ट मोमेंट पर करने के लिए बहुत सही रहेगी लाइक देख मच आपको अपको अधर फटाफ फटाफ प्रपरेशन करने और आप थोरी पंड़ने से हो सकता है लास्ट बढ़े बोर हो जाओ इसके जैसी एक और बुक है जो मैंने ली थी वह थी फिजिक्स गैलक्सी की कुश्टिंस इन जी आडवांस लाइक फिजिक्स गैलक्सी तरह जैसे और आप दो फिजिक्स आरवांस एक बोग है जो हर तीनों सब्जेक्ट में वैलिड थै वह है मॉक टेस्ट मॉक टेस्ट पर रहली एक बूक है रही आपको दिखा जयता हूं एक बूक का अभी आपको दिखा जैता हूं एक दिग दिखा जाह लिए फुल सेलबर आप को च्छिंग को चुक्छ नहीं हो जो भी को जाता है आपको नमडर पेपर करने कम आपको एक वो दूंगा गई है या आप किस लेवल तक आचुके हो so that would be all books के section में like अगर आप इतनी books कर लो मेरे साब से तो ये books मैंने इसले जादा किती कि मैं किसी coaching में इन्रॉल नहीं था तो मेरे पास free time मेरे hand में थोड़ा सा जाधा था बाकी बच्छों comparatively so you know you can cut out few of books जावे मैंने आपको choice दे रखी है but ultimately these were the books that I did you can also do it and I am sure that they would also give you the harvest which I got from them so that's it from my side next video chemistry and math की जैसे मैंने आपको कहा इसके बाद मैं डालूँगा but आप में को एबाद का पिर से comment section में comment करके बता दीजिए कि आपको कौन से subject की पहले चाहिए the chemistry or the math that's it from my side for today thank you take care and study hard